स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो आप प्रेरणा पोर्टल पर कार्य कर रहे थे, बच्चों का, नए बच्चों का रजिस्ट्रेशन, उसमें बहुत सारा टाइम लग रहा था और अगर आपके पास में ज़्यादा डिटेल चाहिए थी उसमें तभी आप रजिस्ट्रेशन कर पाते हैं। अगर आपके पास में ज़्यादा डिटेल नहीं है बच्चों की, फिर भी आपको करना है और प्रेरणा एप्प पर करना है तो कैसे करेंगे। साइट बहुत बिजी आ रही है, लेकिन प्रेरणा एप्प पे बहुत ईजिली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आपके स्कूल में बैठ के ही आप कर पाएंगे। और अगर किसी अध्यापक आपके यहाँ पे हैं और वो ऐड नहीं है, आपके प्रेरणा पोर्टल पर ऐड नहीं है, MDM में उनके पास में कॉल नहीं आता है, तो उनको आप कैसे ऐड कर पाएंगे। प्रेरणा पोर्टल के आवश्यकता नहीं होगी आपको, प्रेरणा एप्प पे बहुत छोटे से स्टेप्स हैं, उससे आप कर सकते हैं। देखिए प्ले स्टोर में जाके आप ये प्रेरणा एप्प सर्च करेंगे तो देखिए प्रेरणा उत्तर प्रदेश करके आएगा और टेक्नोसिस सर्विसेज करके ऐप आएगा, उसी को आपको इंस्टॉल करना है। मैंने इंस्टॉल कर रखा है, आपके यहाँ पे इंस्टॉल आएगा, इसलिए ये ओपन आ रहा है, आप उसको इंस्टॉल कर देंगे। इंस्टॉल करने के बाद में इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब आपने इसको ओपन कर लिया, देखिए प्रेरणा उत्तर प्रदेश शिक्षक इस तरीके से आएगा। Enter user ID, enter pin. तो आपको क्या करना है, यूज़र आईडी में अपना मोबाइल नंबर डालना है। ये काम जो बच्चों को ऐड करने का और टीचर्स को ऐड करने का काम है, ये हेडमास्टर के लॉगिन से ही होगा, या जो इंचार्ज के नाम से रजिस्टर्ड है उस विद्यालय में उसी के लॉगिन से होगा। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे, फिर उसके बाद में ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी। Please wait, your user ID is verifying. तो ये एक मिनट के लिए वेरीफाई करेगा यूज़र आईडी। फिर आपके पास में 4 डिजिट का ओटीपी आ जाएगा और 4 डिजिट का ओटीपी डालने का ऑप्शन आ जाएगा। फिर आप क्या करेंगे, देखिए उस मोबाइल नंबर को और ओटीपी को यहाँ डाल देंगे और लॉगिन कर देंगे। फिर उसके बाद में पिन पूछेगा, तो पिन में भी आपको वही सेम मोबाइल नंबर और ये जो ओटीपी आया उसी को डालना है। उसके बाद में आप लॉगिन हो जाएंगे। अब देखिए इस तरीके से लॉगिन आएगा, टीचर का नाम आ जाएगा, हेडमास्टर, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगी, attendance, mid day meal, teacher, student. देखिए टीचर स्टूडेंट पे आपको जाना है। टीचर स्टूडेंट में क्या-क्या ऑप्शन है, ऐड स्टूडेंट और ऐड टीचर। पहले स्टूडेंट को देखते हैं कि कैसे आप स्टूडेंट को ऐड कर पाएंगे। देखिए स्टूडेंट ऐड करने के बाद में स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन आएगा और स्टूडेंट रिपोर्ट आएगा। दोनों आपके काम की चीज़ें हैं। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे पहले देखते हैं क्या होगा। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे यहाँ पे देखिए किसी बच्चे को मैं ऐड कर रहा हूँ, उसका फ़ोटो आप डाल सकते हैं और चाहें तो डाल दें, नहीं तो कोई आवश्यकता नहीं है उसकी। एकेडमिक ईयर ऑटोमेटिक सिलेक्टेड है 2021-22। एसआर नंबर डालेंगे आप, जो नया एसआर नंबर बच्चे को दे रहे हैं। क्लास मान लीजिए फर्स्ट में ऐड कर, ऐड कर रहे हैं तो first class. Student first name Khushboo English में भरना है आपको। मिडिल लास्ट नेम नहीं है तो नहीं भरना है। जो इसमें स्टार लगे हैं वो सारे मैंडेटरी हैं। मेल फीमेल है तो ये फीमेल है, मैंने इसमें मेल कर दिया है गलती से, इसको मैं बाद में सही करूँगा। प्रेरणा पोर्टल पर जाके मैं इसको सही करूँगा। स्टूडेंट फादर्स नेम विनोद सिंह लिख दिया। उसके बाद में स्टूडेंट mother's name, mother's name में लिख दिया। डेट ऑफ बर्थ उसकी सिलेक्ट कर ली। यहाँ पर मैं आधार नंबर मोबाइल नंबर नहीं डाल रहा हूँ, जो मैंडेटरी चीज़ है सिर्फ उन्हीं को डाल रहा हूँ मैं। Religion Hindu, A P L B P L है तो B P L, category general. अब इसके बाद में सेव कर देंगे इसको। सेव करने के बाद में दूसरे बच्चे को ऐड करेंगे और दूसरे बच्चे को ऐड करने के बाद में स्टूडेंट रिपोर्ट देख रहा हूँ। मैंने दो बच्चे ऐड किए हैं, अब मैं स्टूडेंट रिपोर्ट देखूंगा। बैक जाने के बाद में स्टूडेंट रिपोर्ट देखिए, यहाँ पे बॉयज़ गर्ल्स जीरो जीरो आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको इसी पे क्लिक करना है। ये जो हाइपर लिंक है इसी पे आपको दोबारा से क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको इस तरीके से बच्चे दिखने लगेंगे। 413 और 414 मैंने रजिस्टर करे थे, देव और खुशबू, इनकी डेट ऑफ बर्थ आ रही है, लेवल आ रहा है। जब मैं इस पर इस पर क्लिक करूँगा, जब देव पे क्लिक करूँगा तो मुझे ये रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा इस बच्चे का। किसी ने पूछा था कि रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ से मिलता है और कब मिलता है, कितनी देर में मिलता है, तो उसका आंसर ये है, देखिए 2021-22 में, और ये आगे कोड है एक और zero zero eighty seven, eighty seven number इसका रजिस्ट्रेशन नंबर है। इस बच्चे का रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया, एस आर नंबर आ गया, नेम आ गया, फादर्स नेम आ गया, मदर्स नेम आ गया, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ और क्लास आ गई। इस तरीके से ये पहले बच्चे का हो गया, ये दूसरे बच्चे का रजिस्ट्रेशन हो गया। तो इस तरीके से दोनों बच्चे का रजिस्ट्रेशन हो गया है। अब देखिए, जब आपको अगर टीचर को ऐड करना है तो वहीं पे ऐड टीचर पे जाएंगे, जहाँ पे टीचर है वहीं पे ऐड टीचर पे जाएंगे। तो ऐड टीचर में दो चीज़ें आएंगी, ऐड टीचर और रेस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफ़र। क्या है ये, पहले ये ऐसा आया था लेकिन ये लागू नहीं हुआ, लेकिन प्रेरणा पोर्टल पर काम चल रहा है और ये चल रहा है अभी। रेस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफ़र का बाद में ऑप्शन बताया जाएगा जब ऑनलाइन अटेंडेंस वगैरह लगा करेगी, अगर इससे लगती है तो। ऐड टीचर, ऐड टीचर पे करेंगे हम, यहाँ पे टीचर का नाम लिख देंगे, father's name, mobile number, mobile number two, जो जो मैंडेटरी हैं, जो स्टार वाले हैं उनको मैंडेटरी है। डेजिग्नेशन सेलेक्ट करना है आपको, date of joining, date of posting in school और जेंडर, और सबमिट करना है। इसमें आप किस किस को ऐड कर सकते हैं, देखिए इसमें ऑप्शन अवेलेबल है। हेडमास्टर को ऐड कर सकते हैं, असिस्टेंट टीचर को, शिक्षा मित्र को, असिस्टेंट टीचर इंचार्ज हेडमास्टर को, टीचर को और अनुदेशक को। तो इस तरीके से आप इनको ऐड कर सकते हैं। तो सबमिट करेंगे, उसके बाद में ये टीचर ऐड हो जाएगा, वो प्रेरणा पोर्टल पे और प्रेरणा एप पे वो लॉगिन कर सकता है। आपको फ़ोन करने की फिर आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आपने फ़ोन में बहुत प्रॉब्लम होती है, वहाँ पर रजिस्टर नहीं हो पाते हैं टीचर, अठारह सौ, अठारह सौ, छः सौ छियासठ पे फ़ोन करके भी रजिस्टर करा सकते हैं। और इसमें बहुत आसान तरीका है, तो यहाँ पे आप टीचर को रजिस्टर करा सकते हैं। देखिए अब मैं प्रेरणा पोर्टल पर लॉगिन करके दिखाऊंगा कि देखिए वो बच्चे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। देखिए देव और खुशबू, मैंने स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड देख रहा हूँ। क्लास वन में देव और खुशबू को मैंने रजिस्टर किया है, चार सौ तेरह, चार सौ चौदह, दोनों बॉयज़ आ रहे हैं, फादर्स नेम मदर्स नेम आ रहा है। यहाँ पे मैं बाद में करेक्ट करूँगा जब DBT खुलेगी। तो मैंने अभी ये इन बच्चों का रजिस्ट्रेशन कर दिया है। तो इस तरीके से प्रेरणा एप पे आप स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, और टीचर का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो टीचर का रजिस्ट्रेशन अपने स्कूल से ही कर सकते हैं। इसमें कोई नेटवर्क की प्रॉब्लम नहीं है, ना प्रेरणा एप पे ज़्यादा लोड है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.